नमस्कार दवायर में आपका स्वागत है मैं हूँ मिनाक्षी शो है बाद भारत की भारत की बात हो रही है घरत के युवाउं की बाद हो रही है नेता लगा तार युवाउं उपने भाषणे में जगा दे रहे हैं युज थिर देश का यूववा क्या करर रहा है देश का यूवा पढ़ाई कर रहा है पढ़ाई करने के अब नौकरी की सिरीज कर रहे हैं जिसमें हम जितने पेपर लीक्स और भरती गोटाले हो रहे हैं उन पर काम कर रहे हैं हमारे साथ इस बारे में बात करने के लिए स्टोडियो में मौझूद हैं दवायर हिंदी के रिपोर्टर अंकित राज में तर्शक को बताना चाहूंगी कि दवायर ने पूरी सिरीज की है जिसमें woodach in और एजंसियों पर काम किया है और अंकित ने उन रिपोर्ट को लिखा है अंकित मेरा पहला सवाल यही है जब आप जितने भर्टी गोटालों की हमने बात ही हमने जुजरात में कुछ भणताले हुए पिछले 10 सालों में उनके अभी जो सीरीज आपने की है पिछले महीने उसमें एक एजनसी का नाम आया है एहमदाबाद की एडुटेस्ट हम बात करते हैं पेपर लीख हो रहा है अनियमित्ता हो रही है और उस सब की जिम्मेदार एक एजनसी है जिसको पेपर कराने का ठेका दिया गया है यह क्या मसला ह क्या है एडुटेस्ट अभी हाल में तब चर्चा में जब पिछले महीने जून में 20 जून को उत्तरप्रदेश सरकार ने एडुटेस्ट को बैन कर दिया क्योंकि वह जो कॉंस्टेबल भरती परिक्षा थी उसमें निमित्ता सामने आये थी और स्टुडेंट प्रोटेस्ट कर रहे थे लगातार उसे लेकर यहां मैं आपको रोगना चाहूं कि मैं दर्शकों को बता दूं कि यह कॉंस्टेबल भरती परिक्षा फरवरी में हुई थी फरवरी में इस परीख्षा को होना था पर पता चला कि इसका पेपर लिक वह घुगा था उत्तरप्रदेश में इ इसे लेकर परिक्षा हुई थे उसके बाद तुरंथी पता चल गया कि पेपर लीख है और जो अभ्यरती है वह लखनों में प्रदिसभर से वह लखनों में प्रदर्शन करने लगे सरकार को दबाव में आके परिक्षा को रद करना परा सांथ ही अब जाके जून में उस कंपन करने और परिक्षा आयुजित करने का कामिया करती है इनका दावा है कि इन्होंने 113 करोर परिक्षा करवाई है लेकिन यह कंपनी लगातार विवादों में रही है यह कोई पहला पहली बार कोई राज जय नहीं था जो एडुटेस्ट को बैन कर रहा था उत्तरप्रदेश स किस सरकार ने अदुृटेस्स को ब्लैक लिस्ट किया यहां पर एजन्सी पे किस तरह कि आरोप लगे थे यहां पर एजन्सी पे आरोप है कि इनके गोडामस परिक्षा के पेपर लीक हुए और क्योंकि पूरी जम्मेदारी इन परिक्षा को आउजित करवाने के इन्हों कुछ काम को आउटशूर्स किया था पूरी जम्मेदारी इन पर थी इसलिए जब सिट ने अपनी पहली रिपोर्ट दाखिल की और उसमें जो बाते बताएं तो इस कंपने पर इच्छा आउजित करवाई थी, लीक वहां से डारेक्ट कनेक्शन नहीं मिल पा रहा था, लेकिन जब दूसरी बार HDF ने अपनी बात रखी मीडिया के सामने आके तब बताया गया कि नहीं, हमें संदे है कि एडुरिश्ट भी इसमें सामिन हो सकती है और इसके तो 2017 में जब बिहार S.S.C की परीक्षा होती है और उस परीक्षा में भी अनिमित्ता पाई जाती है उस अनिमित्ता के बाद जो कमपनी के निदेशक है विनी तार्या उनको जेल हुई थी, वो अभी भी उस मामले में जमानत बाहर है तो तब उनको बिहार S.S.C की अपने नाम बदल लिया 2007 वाले विवाद के बाद और कंपनी का नाम एडू टेस्ट हो गया दूसरा विवाद आता है 2023 में बिहार विद्याले परिक्षा समीति जो है उसने एडू टेस्ट को कई तरह की परिक्षाओं का आउजित करने के लिए फेका दिया हुआ था चुना तरह की ये बताया गया कि किस तरह से एडू टेस्ट ने परिक्षा को आयोजित करने परिणाम को प्रकाशित करने और कई चर्णों में अन्निमित्ता देखी गई उसके थरू जैसे एक उधारन से समझे कि अपने विद्यारतियों को वि पास दिखा दिया अपने रिजल्ट कि हम आपकी शिवा नहीं लेंगे आगे से और तीन साल तक के लिए कंपनी को ब्लैक लिश्ट कर दिया गया तो बिहार से उत्तर प्रदेश में यह आरक्षी भरती यानि कॉंस्टेबल भरती से पहले भी कोई परिक्षा हुई थी जिसमें एडुटेस्ट का नाम आया था या उसको लेकर सवाल उठेते हैं यहां लखनों में लखनों का एक सपताल है रामनुहलोजद्विया स्पताल उसमें नर्सिंग की भरती के लिए परिक्षा हुजित की गई थी उसमें भी अनिमित्ता सामने आयी थी जिसके बाद एडुटेस्ट एक समीथी बनी अस्पताल ने एक मामला जो पिछले दिनों सामने आया आपने इस बारे में भी रिपोर्ट की है CSIR का एक्जाम जो है CSIR जो परीक्षा करवा रही है उसको लेकर सवाल उते है तो उत्तर प्रदेश में ब्लैक्लिस्ट होने के बाद हरा कि बिहार में जब ब्लैक्लिस्ट हुई थी कंपनी उससे एक दिन पहले ही CSIR का टेंडर को मिल गया था इस टेंडर से मिलने के एक दिन बाद ही 20 अक्टूबर को बिहार में ब्लैक्लिस्ट कर दिया गया था तो इस वज़े से टेंडर मिल गया जब यह परिक्षा आयोजित हुई स्टेज वन में 444 सीटों के लिए यह परिक्षा होनी थी देश भर के कई जगों पर देश भर के क आठ तारीक पूलिस पहुंचते च्छापा मारती और अंकित धिमान नाम के एक व्यक्ति को पकड़ती है और उन्होंने साथ को साथ फरवरी को पहली पाली में सुभा के पाली में जो प्रिक्षा हुई थी स्टेज वन के लिए उसमें सिवें डवास नाम की एक जो महिला भ की कोशिस की जा रही है रायस्थान में भी बहरोड में जब च्छापे मारी होती है प्लिस च्छापे मारती है तो उसे एक व्यक्ति मिलता है जो तीन चार लैप्टॉप के साथ रिमोटली कंट्रोल कर रहा था अभ्यरतियों के सिस्टम को और उनकी मदद कर रहा था तो ची के नाम बता है सिवे इंडबास, संदीप और महेश इन तीनों लोगों ने स्टेज वन की परिक्षा पास कर ली इतनी अनिमित्ता आने के बाद भी और इसके लिए C.S.I.R. को सूचित किया गया अभ्यरतियों ने अपनी तरफ से mail लिखे और यह मामला इभी cat में है चल रहा है इसके बावजूद वह तीनों अभ्यरतियों यह तीन हमें जानकारी हो सकता है ज्यादा हो सकते है तो यह तीन अभ्यरतियों ने स्टेज बरिक्षा पास कर ली ब्लैक लिश्ट उत्तर प्रदेश में कंपनी हो गई इस सभी घटनाओं के बाद इसके बाव जूर उत्तर जो CSIR है जिसकी अध्यक्षता प्रधान मंत्री में मोदी खुद करते हैं इसको स्टेश्टू की परिक्षा यूरित करने के लिए दिया गया साथ जुलाई को भी पर प्रधान में इस तरह परिक्षां में सब्सक्रेशा के परिक्षा जो क्योंडरी में उसके बाद जो CC प्रश्ट वाना था उसमें fineinner भूप टोच इस तरह अ ब suppression में बहुत सारी अन्यमितन होती है और ऐसी परिक्षा है है जब हम भारत के बारे में बात करते हैं तो तो सरकारी नौक्रियों का जो चार्म है वो अलग है लोग चाहते हैं हुने सरकारी नौक्रियां मिलें, पढ़ाई का एक मात्र अध्र उद्श है नौक्री पाना, इन सब के बाद यह जिस तरह से पेपर टीक सामने आते हैं, अनियमित्ता हैं, सामने आती हैं, इनका स्टूड जो हैं, end goal उन्हें बच्पन से यह बताया जा रहा है कि तुम्हें पढ़ाई करनी है और एक नौकरी पानी है खास तोर पे अगर हम उत्तर भारत से मैं भी आती हूँ, हम सभी उत्तर भारत में देखते हैं सरकारी नौकरियों के लिए अलग तरीके का एक महाल होता है कि सबको गवर्मेंट सर्विस यह गवर्मेंट जॉब में जाना है बत और शिक्षक जब आप देखती हैं कि शिक्षा की यह दशाओ और खास तोर पे पेपर लीक और भरती घोटालों के मामले में आपको क्या लगता है यह चात्रों को किस तरह से प्रभावित कर रहा है और शिक्षा को लेके जो उनका दृस्टी कोन है उनका जो भी नजरिया है वो क्या बदल रहा है इस तरीके के महाल में See I actually feel that we are in a very very worrying condition right now what we are seeing we have gone way beyond a situation of crisis and we've actually what we are witnessing if we speak specifically from the point of view of young people of this country aspirants put in whatever resources they have time their aspirations for them it's actually a collapse it's a system that's collapsing we've gone way beyond a crisis और यहाँ पे Tom and Jerry का जो एक कार्टून शो है उसकी मैं कही नकही एक अनालोजी द्राव करना चाहती हमें एक बहुत common scene in Tom and Jerry में क्या देखता है जो Tom है वो Jerry के पीछे भाग रहा होता है और भागते भागते हम देखते हैं कि उसको यह भी नहीं पता चलता है कि नीचे की जमीन खतम हो गए वो हवा पे ही मतलब भाग रहा है और जायसी बात है जब आपको वो पता चल जाता है इस लिक यह फॉल पहले क्या था कि आप महनत करो शिस्टम खराब है लिकिन फिर भी महनत करो निकल जाएगा अब तो क्या है कि the kind of scandals and how generalised they have become normal order of the day they have become the youth are just it's like this it's like you're against a wall there's no way out आपके नीचे से जमीन छहीन ली गया महनत करेंगे तो मतलब इस लिक आपको कुछ नहीं मिलेगा that's the condition of collapse now systems how do they function even bad systems function because you know there is this sense that you know a faith there's a sense of faith की फिर भी लतलिक चीज़े चल जाएगे वो faith ही खतम हो गया youth का हमारे students में there's no trust there's a huge trust deficit and it is a result of what and it is it is a result of what की scandal है कुछ corrupt लोग है पर corruption is bred and corruption grows in what kind of condition and here is the root of the problem root of the problem जो जड़ की जड़ से अगर समस्या को समझने की कोशिश करें वो यह है कि एक supply crisis है जितने सीटे होनी चाहिए जितने college university होने चाहिए जितने jobs होने चाहिए उतने है नहीं और उस condition of massive shortage में आप जोड देजेगा a new level of political cronyism हम क्या देख रहे हैं कि बहुत सारे संस्थाओं में बहुत सारे जगाओं में universities में भी, academia में कहें कहें तरह के political appointments हो रहे है it's a new level of वही विचारधारा के वही राजनितिक खेमे के लोग हर जगा बैठाए जा रहे हैं तो आप जो nepotism जो आप एक political cronyism देख रहे हैं उसको आप जोड देजेए एक huge supply crisis के साथ क्या होगा corruption will reach a new level और जो यह लोग हैं क्या यह लोग efficient हैं क्या यह जो काम करने की जरूरत है वहाँ पर वो काम कर पाते हैं इकतम नहीं हम साफ साफ देख चुके हैं कि जब आप politically motivated appointments कर रहे हैं the competence of people entering into the helm of affairs to conduct affairs related to for example exams or recruitment process are people who are just there because they are connected to the political powers that be rather than the competence and experience to roll out to have and build systems and road maps obviously हम system को और भी भत्तर हालत से collapse होते ही situation में देखेंगा यह यह NTA के साथ हुआ है NTA में इतनी चीजे बाहर निकल किया हैं कि एक society registration act के through register हुए it's not come through an act of parliament to where is the accountability where are the protocols और 25 लोगों के आसपास पर यह पूरी संस्था चलती है इतने बडे medical exams करा रहे हैं पट्षीस लोगों का skeleton staff में से बहुत सारी political appointments है but I would like to draw your you know draw the attention of everyone to the supply crisis you know why have we reached this situation as I said because there is a massive shortage अब यहां पर देखे अलग अलग सरकारों ने खासकर कि यह सरकार जो दस साल से ज्यादा होने को है जो पावर में रही है उन्होंने क्या किया what are we seeing जितने लोग aspire कर रहे youth aspire कर रहे है jobs के लिए या higher education के लिए उनकी संख्या बर रही है उस मात्र में जितने हमारे public funded institutions होने चाहिए चाहे वो medical college हो जो subsidized public funded है चाहे वो engineering colleges हो चाहे वो nursing institutes हो चाहे वो university college हो उनकी संख्या उस मात्र में नहीं बर रही है हमने क्या किया हमने देखा कि कुछ 30-40 साल पर हमारे देश ने education को concurrent list में डाल दिया और सत्तर के दशक के आसपास देश में central universities through central government funding उनको बनाना शुरू किया उस तौर पर हम देखते है कि उनकी मात्रा बड़ी और regional universities का खात्मा शुरू हो गया क्योंकि regional universities को जितनी funding चाहिए थी वो घठती गई और कुछ गिने चुने देश में जो central universities में सारे resources उनमें केंद्रित होने लगा Now that creates regional disbalance इसलिए आपके हर central university में आप देखते है कि जो aspirants उनकी संख्या बढ़ती रही है लाखों के नंबर्स में अप्लाइ कर रहे हैं नीत का जो एक्जाम हुआ था इसी साल उसमें चौबीस लाख लोगों ने फॉर्म फिल किया है सीट कितनी है मेडिकल की भारत में एक लाख नौहजार सीट इसका मतलब है 23 लाख बच्चे तो ऐसी छटने वाले हैं तो उस देश में उस देश में जहां पे हमारी एक्चुल हेल्थ नीज ऐसे हैं कि हमें हर साल 10 लाख दॉक्टर की जरूवत कर रहे हैं एक लाख नौहजार डॉक्टर ही खड़ा कर रहे हैं पचास हजार सीट सरकारियें एक बड़ा हिस्सा पचास हजार तो मीजी मेडिकल कॉलजा का फीज इतना जादा है तो हम एक सप्लाइ क्राइस को एक्चली मल्टिप्लाइ होते देख रहे हैं इसको कोई अड्रेस नी कर रहा और क्या हो रहा है जो रीजनल डिस्बैलेंस है जिसके में बात कर रही हूं वो और भी एग्रिवेट हो रहा है क्योंकि आप देखेने कौन से बच्चे हमारे अच्छे पब्लिक फंडिट सेंट्रल गवर्मेंट फंडिट इंस्टिउशन तक पहुच पाते हैं या तो जाती के स्थर पे पिछ रहा था या तो कम्यूनिटी या तो जेंडर के अंगल से हम एक देखते हैं वो सारे लेवल्स को अगर देखें एक बड़ा हिस्सा तो छट रहा था और एक प्रिविलेज सेक्शन ही हमारे उनिवर्सिटीज में अब अगर में इसमें जोड़ू की पेपर लीक का जो सवाल आता है पेपर लीक में बहुत बड़ी मात्रा में पैसा इन्वाल है हम अगर अभी अखवारों में देखें जो नीट में गोधरा के सेंटर की बात आ रही है वहां जो एक एम्प्लॉई है उसके पास में साथ से 10 lakh का cash मिला है यानि कि वह जो प्रिवलेजुसकी हम बात कर रहे हैं वह कही न अख़ी अभी वह उसी एक विर्ग में एक ऐसे वर्क से आते हैं या एक section of society से आते हैं, problem system का है और system ने जिस तरीके से एक shortage को, मतलब shortage को in fact increase करने की पूरी मतलब ground पैदा किया है, उसमें उनोंने coaching institutions को भी बढ़ने का एक पूरा मौका या अफसर दिया है, this is actually see, देखें, जिक exams or scandals को हम अभी track कर रहे हैं, वो इसलिए भी हुआ है, क्योंकि जिस तरीके से हमारे बहुत सारे exams और तब technology के basis पे आप देख रहे हैं कि सारे चीज़े organized होती जा रही है, now technology को manipulate करना और जिस थर पे ये exams कराये जा रहे हैं, वो obviously it's big money, और वो big money भी एक बड़े हिस्से के पास है नहीं, in fact, मतलब affluent section के लि coaching के kingpins के mafia, in fact, उनके पास ये पैसा है कि वो technology का manipulate paper ले ले, खरीद ले और फिर वो बेचते हैं individuals को, जिनको पता है कि वो उनको tap कर सकते हैं, तो पहले, मैं बसकी point करेंगा कि पहले जो है coaching का जो system था, industry ते कैसे काम करता है, कुछ साल पहले क्या था कि वो बहुत सारे बच् करने की कोशिश करते, पैसा देते थे कि हम आपका नाम यूस करके दिखाएंगे कि आपने clear किया अब क्या हो रहा है कि एक बड़ा हिस्सा यूथ को बताया जा रहा है कि आप हमें पैसा दो हम आपको doctor बनाएंगे जैसे आपने का तो, now we seem to think this is happening also because of a very important player and this is because our education policy ने इस तर मेरा सवाल है मैं आपसे कि हम एक्जाम को आउट्सोर्स कब से जो कर रहे हैं जब से भी कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं क्या सरकार मतलब सरकार के पास इतने संसाधन होते हैं और हम अलग अलग तरह से कभी बताते हैं कि हम इतने विक्सित होने वाले देस हैं आने वाले समय तो क्या सरकार इन सारे एक्जाम को खुद work नहीं कि-क have a फिर संसाधन नहीं है रिसोर्चज नहीं है या फिर ऐसा करना TV मों ठीक है Justiri करना ओविसली खुद में करप्षिण है definitely ऐगर हो रहा है इसी बात से इंगद है एक government says a nexus hai annexis हमारे political my start powers or जो यह other business business interest groups है, उनके बीच में एक गट जोड है, और इसकी वज़से, despite the need and even resources, सरकार खुद directly अपने बहुत सारे exams कंड़कनी कर रहे है, आप देखे ना, जिस context में वैसे भी शिक्षा को privatize करने का पूरा एक policy paradigm है, ecosystem है, उसमें जायसी बात है exam और बहुत सारे चीजों का privatization, तो वैसे ही game plan है, मतरब खास करके इस सरकार ने actually इस पूरे trend को consolidate किया है, उसको एक नए height पे मतलब पहुचाया है, which is allow private players through various forms, be it outsourcing, be it other things, so इसले, this is and what does it help do, it helps of course divert from the major issue, कि सरकार को अपनी resources ज्यादा college, ज्यादा universities, ज्यादा medical institutions, ज्यादा engineering institutions, ज्यादा jobs create करने में लगाना चाहिए, ना कि किसी private company को contract देकर हर साल उनसे कुछ 10 exam कराने, यह मैं इसमें वही बात जोड़ूंगी जो आपने कहा कि एक mahal तयार कर दिया, एक ground तयार कर दिया गया है, जिसमें loopholes ही loopholes हैं, जब आप बात कहते हैं outsourcing की, outsourcing के बाद में जब हमने जो NEET के exam में गोधरा का center है, गोधरा के center में जो भी गिरफतारिया भी हो रहे हैं, जो भी media reports में सामने आया है, वो यह है कि वहां एक coaching center involved है उसमें, जिस coaching center ने जिस जगह NEET के exam का center पड़ा है, वहां का staff और वो सब लोग मिली भगत है और वहां cash का लेंदेन हुआ है, तो जो बात आप कह रहे हैं उसे वहां पर बिल्कुल अगर देखकर उसे परखा जाए वहां पर तो वह बिल्कुल सही है कि आपने एक agency को दिया है काम, और agency की इमांदारी के उपर दिया है उसकी योगिता थी या नहीं थी, हमें नहीं पता पर ऐसी चीजें लूफोल्स तयार करती हैं आप अनियमित्ता होने के लिए आप दे रहे हैं अवसर की हाँ आप आईये यहाँ अनियमित्ता करिये तो हम कोई रोक क्रियेट कर रहे हैं और फिर एलाज जूण रहे हैं जबकि हम वह condition पैदा हो नहीं दे सकते सरकार के end पे अगर हम बात करें तो इस पे यही respond करें कि देखे आप और भी कुछ अच्छी exam system evolve करने के लिए कोशिश भी करें और कर भी लें कुछ और भी बहतर exam जैसे let's say ठीक है सरकार को हम इतना pressurize कर दे कि वो खुद exam conduct कराएं ठीक है and through properly you know regulated agencies right डिक्कत फिर भी नहीं intense cutthroat competition तो वही रहेगा और जहां पर competition रहेगा वो संभावना हमेशा रहेगी corruption की right और इसले यह एक बहुत ही important सवाल fundamental सवाल यह है कि क्या हमारी शिक्षा नेती इस crisis को address कर रहा है कि जितने जरूवत है उसी के proportion में आप actually resources opportunities create कर रहे हैं अगर आप नहीं कर रहे हैं तो आप बहुत अच्छा cut-off system भी अवाल कर लिए cut-off तो होगा नहीं एक हिस्सा अब जितना अच्छा exam करवा देंगे लेकिन एक हिस्सा ही clear कर पाएगा एक हिस्सा कोई seat मिलेगी ना बाकी बच्चों का क्या बाकी बच्चों का आप धकेल देंगे open and distance learning में यह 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 reality है हमारे दे लेकिन क्या होता है ना बारवी के बात एक बड़े हिस्से भारत युवाओं को यह तेर्वी हो जाती है क्या हो जाता है एक बड़े हिस्से को चाहे वो cut-off system के through apply कर नहीं मिलता है admission चाहे वो महनत करके entrance exam करने की कोशिश करे है recruitment exam clear करने की कोशिश को यह वहां पे छटनी हो जाती है तो करते क्या है कुछ ना कुछ तो करना पड़े है घर में बैठाने रहे एक बड़ा हिस्सा जो हमारे जो बड़े बड़े युनिवर्सिटीज है गवर्मेंट फंडियों वहां के S.O.L. स्कूल मतरब उस टाप के जो open distance learning mode है उनमें अन्रोल हो जाते है और मतरब क कुछ ही टाइप का करप्शन दिखता है यह करप्शन ही दिखता है कि हम अपने देश में लाखो बच्चों को सब्स्टेंडर्ड माटीरियल दे रहे है अपने पत्रचार माध्यम में जहां पे भारत के आजादी कौन से साल में हुई थी वो गलत लिखा हुआ है महात्मा ग सब्सक्राइब देश के बड़ा हिस्सा जो सफर कर रहा है हमारे देश के भत्तर B-grade, C-grade, प्राइवेट कॉलेज में हमारे हरुबल भी मैनेज़्ट, अंडर स्टाफ, पुर्ली फंडेट, इस्टेंस लर्निंग मोड में उनका श्राद चल रहा है तेरवी के बार तो श्रा पहले सही वंचित है वो और बुरी कंडिशन में है एक बात जब माया जी पता रही थी तो उसमें अंकित यह था कि जो लोग जहां पर बैठे हुए है वो वहाँ योगजिता की वज़ा से या कनेक्शन की वज़ा से जब आप अपने रिपोर्ट की बात करते हैं जब हम इन अपने जाने की यहां पर आप जिस तरीके गनेक्शन का इशारा कर रही है माया जी आप उसको पते हैं अपने तो हम जानने की कोसिस कर रहे थे कि लगातार ब्लैक लिस्ट होने अलग-अलग अनिमित्ता में शामिल होने अलग-अलग तरह के आरूप लगने कि बावजूद इस company को इतने सारे tender क्यूं मिल रहे हैं और आप जाने कि इस company के पास किन लोगों के exam कर वा रहे हैं और के पास कै करवा रही है इनके पास क्लाइंट की कमी नहीं है और जब हम इन्हें धूनते हैं ट्रेक करते हैं तो पता चलता है कि जो एडुटेश्ट के संस्थापक है सूरहिषचंद्र आर्या वह Smallisat मैं आरे समाज के केक सभा जो आरे समाज के जो अंतराश्ट्री अस्तर चलते हैं लेको समेलान होने करती है उनको देख़ डेक करती है और रहता है यह गुर्श्रात के ही है एमदाबाद कर्ते और हैं बुख्षडात के राजयपाल से मिलते हैं और फिर ये बीजेपी नेताओं से मिलते हैं उनका आमंत्रित करते हैं 2018 में चार दिन का अंतराष्ट्रिया आरे महासा मेला नयुजित किया गया था जिसके उधगातन समारों में खुद राष्टपती पहुंचे थे अरो मंच पे इन सभी लोगों का स्वावगत कर रहे थे सब अपने भाशन में किसका जिकर कर रहे है थे हैसे उन लोगों के साथ उनका उठना बैठना था ऐसे करी भी दिख रहा था है फिर 2023 में दैनन सरस्वती की 202 जैनती पर दिल्ली में एक बड़ा कार्यक्रमाय उजित किया जाता है उसके उद्गाटन समरा में कौन पहुंचते हैं उसके उद्गाटन समरा में खुद प्रदान मंत साथ में उनके साथ में प्रदान मंतरी जब मन्स से संबोधित करते हैं तो गुरिरात के राज यपाल के बाद सारवदैसिक आरे परतेनी सभा के जो सुरिष चंदरारे उनका जिक्र करते हैं उनका नाम लेते हैं दोनों लोग स्टेज पर एक दूसरे को नमस्कार करते हो सकता है हमें कोई बहुत सीधा कनेक्शन में जी बिलकुल और ऐसा नहीं कि एकदम परिवार से कटफ हो गया है आरे समय से जुरवें तो नहीं परिवार से मिलते हैं जूलते रहते हैं एडू टेस्ट के ही कारेक्रम में जिसमें सुरेश चंदरारे को पुलाया गया था व को पहुंचे थे वहां पर अनन्दी बन पतेल की जो बेटी थी अनार पतेल है वो मौझूद थी सुरेश चंदर आर्या को वो गैस्टी थे विनीत आर्या थे जो यानि कि प्रभाव शाली जो पॉलिटिकल हम देख रहा है कानेक्शन वो दिख रहा है हमें कि हां इनकी एक स नहीं कह साते कीको कोई क्नेक्शन नहीं है हम अगर आगे परताल होती है आगे पत्रकार परताल करते हैं आज किसी बितरा कि हम आगे जाते हैं तो जो बात आपने कहिं किंग्शन जैसे चीज जोुआ उ historic करे अग में बात करें लगाटर सवाल उठ रहे हैं से जैसी पर खुद राज्य सरकारे जो हैं उसे blacklist कर रहे हैं बावजूद इसके केंद्र सरकार का एक संस्थान है इसकी परीक्षा वही blacklist company करा रहे हैं आखरी सवाल है मेरा जब हम आप बतौर जसे हमने जहां से शुरुआत की ते हम वहीं आती हूं वापस से जो उच्च शिक्षा की हम आपको कै लगता है कि यह यह जो हमारी सरकार्य है वर्तमानर इसकी शिक्षा को लेके तकी पाद कर रहे हैं जिस तरह की नीतियों की हम बात कर रहे है हम लोगों ने देखा की education policy को लेकर पार की criticism हुआ उसके बावजूद कोई फरक नहें आया सामान अफसर की हम बात कर रहे शिक्षा वो लेकर आप बतौर तीचर आप इतने सालों से पढ़ा रहे हैं आप क्या देख पाती है इस सरकार का रवया डारेक्ट शिक्षा को लेकर आप उसे किस तरह पाती है देखे एक तो इनके कि एडुकेशन पॉलिसी का एक मेन जो एक करेक्टरिस्टिक है वो है कि नीजी करण को बढ़ावा देना इस तोर पे कि वो अलग-अलग आक्स के थू पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जो प्राइविट सेक्टर है और प्राइविट इंवेस्मेंट का जो स्कोप है शिक्षा में उसको और भी बढ़ाया जा सके वो स्पेस जादा मिले प्राइविट इंवेस्टर्स को प्राइविट फॉरिन उनिवेस्टिस को भी तो उस तरीके से अगर आप नैशनल एडुकेशन पॉलिसी 2020 के भी बहुत सारे प्रोविजिशन को ध्यान से देखेंगे उसका एक मात्र है कि इस सरकार के ही पिछले दस साल के पीरिएड में हमें ऑटॉनमी का पूरा एक पॉरा एक पॉलिसी फ्रेमवर्क नॉम अफ दे बनते वे दिखाए कि उनिवर्सिटीज को हम ग्रेड अटॉनमी दे रहे हैं हम चाहते हैं कि खुद मतलब अपने बल पे धीरे धीरे नेक् अगर आप नया कोर्स शुरू करके और इंटेक बढ़ाना भी चाहते हैं तो अब आपको उनिवर्सिटी ग्रांट्स कमिशन की तरफ से ग्रांट नहीं मिलेगा पंड नहीं मिलेगा आपको लोन लेना पड़ेगा हायर एजुकेशन फंडिंग एजन से हीफा से तो यह पू कोट अनकोट रिफॉर्म्स नहीं सुधार नहीं डिफॉर्म्स कर रहे हैं क्योंकि एक्चली जो ला रहे हैं वो शिक्षा के नीजी करन को ही इंटेंसिफाई कर रहे हैं और एक बड़े हिस्से को जो पहले से वंचित था उनको और भी शिक्षा से दूर कर रहे हैं तो यही स्थर बराबर है हमारे online education के साथ हमारे हमारे पत्रचार माधियम के साथ जो जूट है सरासर जूट है और वो समाज का एक हिस्सा जो सबसे पिछड़ा है उसको जो वैभस्ता चाहिए उसको जो क्लास्रूम बोर्ड चॉप किताबें पीचर चाहिए उनको आप क्या किस दिशा में लेके जारे है क्या जूट समझाने की कोशिश कर कि तुम्हें टीचर की जरूवत नहीं है ट्लासरूम की जरूवत नहीं है जिस देश में अभी तक लोग अपने बहुत सारे घर को चलाने के लिए खर्चे नहीं पूरा कर पारे है आप उने बोल रहे है कि मोबाइल खर towards public funded education or no commitment towards ensuring that the last youth in the line gets into the best institution. There is actually no commitment. झाल